जय श्री कृष्ण। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जैसा कि हम अपने पहले भाग में बता चुके हैं कि प्रथम बार भागवत परीक्षित जी ने सुनी थी। आज हम आपको परीक्षित जी के बारे में बताएंगे कि परीक्षित जी कौन थे और उनका जन्म कैसे हुआ। महाभारत में अभिमन्यु की वीरगति प्राप्त होने से पहले उनकी पत्नी उत्तरा के गर्भ में परीक्षित जी का प्राकट्य हो चुका था। महाभारत के युद्ध के पश्चात जब दुर्योधन मृत्युशैया पर पड़ा था तो उसकी आखिरी इच्छा थी कि पांडवों के कुल में कोई पानी देने वाला भी ना बचे। अपने मित्र दुर्योधन की इच्छा पूर्ति के लिए गुरु द्रोण के पुत्र अश्वत्थामा पांचों पांडवों को मारने के लिए उनके शिविर में गए, किंतु उसने द्रौपदी के पांचों पुत्रों का सिर पांडवों के भ्रम में काट डाला। उसके पश्चात अर्जुन अश्वत्थामा को रस्सी से बांधकर दंड देने के लिए द्रौपदी के सामने लाए। द्रौपदी ने विचार किया कि जिस प्रकार आज मैं पुत्र वियोग से दुखी हूँ, उसी प्रकार अश्वत्थामा की माँ भी अपने पुत्र वियोग में दुखी हो जाएगी। ऐसा सोचकर द्रौपदी ने अश्वत्थामा को मुक्त कर दिया। अर्जुन ने प्रभु की प्रेरणा और द्रौपदी के निवेदन के कारण अश्वत्थामा को मुक्त तो कर दिया, लेकिन दंड स्वरूप उसके सिर की मणि निकालकर उसे अपमानित कर दिया। अपमान का कष्ट मृत्यु से भी अधिक होता है। अश्वत्थामा ने सोचा कि पांडवों ने मेरा अपमान किया है, मैं इसका बदला लूंगा। उत्तरा के पेट में गर्भ है और वह पांडवों का उत्तराधिकारी है। उसका नाश होने पर पांडवों के वंश का नाश हो जाएगा। यह सोचकर उसने उस गर्भ पर ब्रह्मास्त्र छोड़ा। ब्रह्मास्त्र उत्तरा के शरीर को जलाने लगा। उत्तरा दौड़ती हुई श्री कृष्ण के पास आई। श्री कृष्ण ने उत्तरा के गर्भ में जाकर परीक्षित जी का रक्षण किया। उत्तरा रक्षा के लिए पांडवों के पास नहीं, किंतु परमात्मा श्री कृष्ण के पास गई, क्योंकि द्रौपदी ने उत्तरा को सीख दी थी कि जीवन में दुख का प्रसंग आने पर ठाकुर जी के चरणों का आश्रय लेना, वह तेरी अवश्य सहायता करेंगे। माता के पेट में ही परीक्षित को परमात्मा के दर्शन हुए थे। कुछ समय पश्चात उत्तरा ने बालक को जन्म दिया। वह चारों ओर देखने लगा। माता के उदर में मुझे चतुर्भुज रूप में जो पुरुष दिखता था वह कहाँ है? परीक्षित जी भाग्यशाली थे जो उनको माता के गर्भ में ही भगवान के दर्शन हुए। उनके जन्म के बाद युधिष्ठिर ने ब्राह्मणों से पूछा कि ये बालक कैसा होगा। ब्राह्मणों ने कहा, वैसे तो सभी ग्रह दिव्य हैं, किंतु मृत्यु स्थान में कुछ गड़बड़ी है। उसकी मृत्यु सर्प दंश से होगी। यह सुनकर युधिष्ठिर को दुख हुआ।
मेरे वंश का पुत्र सर्पदंश से मरे यह ठीक नहीं है। ब्राह्मणों ने उनको आश्वस्त किया, चाहे सर्पदंश से उसकी मृत्यु हो, किंतु उसे सद्गति मिलेगी, उसके अन्य ग्रह शुभ हैं। इस प्रकार परीक्षित जी का जन्म हुआ। इस प्रसंग से हमें यह शिक्षा मिलती है कि जिस प्रकार द्रौपदी ने उत्तरा को सीख दी थी कि जीवन में दुख का प्रसंग आने पर ठाकुर जी के चरणों पे का आश्रय लेना, उसी प्रकार हमें भी हमेशा ठाकुर जी के चरणों का आश्रय लेना चाहिए। वे हमारी सहायता अवश्य करेंगे। अगर आपको यह प्रसंग पसंद आया हो तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय श्री कृष्ण।